नेपाल बहु प्रक्क पिया जोखिम भाय को देशो, नेपाल विश्वका अन्य देश्वर को तुला नामा भुकम पिया जोखिम का द्रिष्ट कुण बायाट एगारों इस्तान मार रहेको बिविन्न अद्देन हरूले जनाय काशन। जस्मा कार्टफंडों मा जम्मा 4,296 जनको मिर्थु भाय को थियो, सो भुकमपा बाट 2,077,740 घर देवालाय रा पाटी पोवा भदकेका थिये। नेपाल को पूर्वी भाग उधैपुर जिल्ला मा केंद्र बिन्दु भाय को 6,5 रेक्टरी स्केल मा 7,211 जनको मिर्थु भाय को र 65,000 भंदा बड़ी घर लाई छेती पुराय को थियो। माथिकाई तथेंका हरु हेरदा नेपाल साच्ची के योटा भुकमपिय जो खीम छेत्र मा रहाय को प्रस्ट होंचा। विक्रम समाथ 2022 वैशक 12 गते सनिबार नेपाल को प्रमाडिक समय अनुसार 11-6 नमा लगभक 34 किलोमीटर पुर्व दक्षेंड पुर्व बार्ककलाई केंद्र बिन्दु बनाई 7,8 रेक्टरी स्केल को भुकमप 15 किलोमीटर गहिराई मा गय को थियो। विक्रम सम्मत 1990 को महा भुकमप पचिको यो सभीवंदा ठूलो भुकमप थियो। एस भुकमप मा परी 8,566 जना को मिट्त भायकु थियो बने 2,309 जना घाहिते भायकाशन। गोर्खाको बारपाक लाए केंद्र बिन्दु बनाए रा गय को यो भुकमप मा परी 2,663 सरकारी भावन हुरुमा पूर्ण छेती रा 3,777 सरकारी भावन मा आंग्सिक छेती भायकु थियो। यो भुकमप मा परी धर हरा बसंतपूर भुंग मा रहको रातो मचिंद्र नात को मंदिर दोस्त भायका थियो। दोसरो ठुलो भुकमप विक्रम समा 2022 वैशक 39 गते 12 बजेरा 50 मिनेट जादा कोधारी को दक्षिन्ड पूरवामा 18 किलोमीटर मा केंद्र बिन्दु बनाए 7.3 रेक्टरी स्केल को भुकमप गय को थियो। महासाखा का अनुसार एश भुकमप को केंद्र बिन्दु राजदानी काठफोंडव रशगर माता बिचको चीनियासी मा नजेके रहाएको थियो। जुन 18.5 किलोमीटर गहिराई मा गय को थियो। दुहेजार उनान सत्तरी 22 कात्तिक मा खप्तर राष्ट्रे निकुंज केंद्र बिन्दु बनाएर गय को 6.6 मुलप्छ मैगनिस्ट्यूट को भुकमप मा परेर 6 जानाले ज्यान गुमाए 22 सालमा गोर्खा को बारपाख केंद्र बिन्दु बनाएर गय को 7.6 मुलप्छ मैगनिस्ट्यूट को भुकमप पचे को नेपाल मैं सबेवन्द ठूलो भुकमप थियो। सो भुकमप का कारणड घर पतकेता ज्यान गुमावने सबेख डूटी का पूर्भी चोगी गाउपाली का तीन गयर गाउँ का बासिन्दार घायती पनी यही के थिये। गाउपाली का कारलाएका अनुसार यो भुकमप पदे 10920 घर मा छेती पुराएकु थियो। ये संद्रचन पुन निर्माड गर्णपर ने सुची मा राखिये का सन। तेस्ते 2018 कात्तिक एक गाते राती 10 बजेर तीन मिनट मा बजांग सदर्मुकाम चयनपूर आसपास केंद्र बिन्दु बनायेरा 4.6 रेक्टरी स्केल को भुकमप गईकु थियो। ज्यान धन को छेती बने भाय को थिये न। तेस्ते कात्तिक पाज गते 2018 साल मा बिहान 7 बजेर 49 मिनट मा खरी केंद्र बिन्दु बहायेरा 4.1 रेक्टरी स्केल को भुकमप गईको राष्टि भुकमप मापन ततन संदान केंद्र लिज जान करी दियेकु थियो। 2018 कात्तिक 17 गती सुक्रबार मदेराती 11-46 बजे जाजर कोट रामी डाडा केंद्र मिन्दु बनायेरा 6.4 रेक्टरी स्केल को भुकमप गईको थियो। भुकमप ले जाजर कोट रुकुम पस्चिम्मा ठूल छेती पुगेको शा। स्वयू को जियान समित गुमिशा केकोशा। विपद बेपस्थापन का लागी, 22 प्रकोप उधार N-2049 रहेकोच, S-N को बेवस्था अनुसार। केंद्र देखित जिला सम्म, 22 प्रकोप उधार समिती हरू। केंद्रय, 22 प्रकोप रहात समिती, रहात तथा उपचार, उपस समिती, आपरती बस बस बास्तता पुनर्ष्थापना उपस समिती प्रदान मंत्री दईबी प्रकोप रहात कोस तथा केंद्रिय दईबी प्रकोप उदार कोस को बेवस्ता समित रहाई कोश नेपाले विपत ब्यवस्तापन को प्रभापकारी कारुनोयन गर्न विपत जोकिम ब्यवस्तापन राष्टे रर नेती 2066 तरजुर्मा गरेकोश खानी तथा भुगर्ब विवाक अंतरगत राष्टे भुकमप मापन केंद्र को इस्तापना भई हाल 21 ओटा स्टेशन हरू मारफद भुकमप सम्मंदी सुचान संकलन गरी चार रेक्टर स्केल भन्दा बड़ी का भुकमप को सुचान ततकाल सार्भजनी करने विवस्ता गरियेकोश साथे भावन एन तथा भावन संगिता को तजुर्मा पनी गरियेकोश नेपाली सेना नेपल प्रहरी तथा सोस्त्र प्रहरी बल्ले विपत प्रभावित बेक्ति हरूलै खोजी तथा रहात तथा सिग्रपुन इस्तापना गरने कार्यमा महत्पुर्ण भुमी का निर्भागर्दे आयको देखीएंच सशस्त्र प्रहरी बल्ले, कुरिंट रमा विपत ब्योस्तापन तालीम केंद्र संचालन में लायकू देखींच, विपत का घड़ना को सुचना संकलन तता रहात तता उद्धार कार्ये को प्रभापकारी समन्ने तता ब्योस्तापन का लागी, गिर्या मंत्रा लाहिमा राष्ट्य आपत कालीन संचालन केंद्र इस्थापना गरी 24 गंटा संचालन होने बेवस्था मिलाईएकु देखींचा रहात तथा उधार कार्येमा एक द्वार निते तथा विशाईगत अवधारना लागो गरीएकुछा विपत जोकिम निवनिकरन राष्ट्य शाईगत कारिया मंच गठन गरीएकु देखींचा तेशे गरी विविर्नना गयर सरकार संस्ताहर समेत एस कारियेमा समलंग नहोदे आयकु देखींचा एती उदा उदे पनी हामी विचनी केईने समस्यार सुनाव दिहर रहाएकाचन प्रकपको घटना घर्टी सगे पची मात्र रहात्र उदार्मा केंदरित हुनु विपत ब्यवस्तापन का लागी आवशेक प्रयाप्त सुरत साधन जन सक्ति र सस्तागत संर चना को ब्यवस्तागर न शक्नु जोकिम ब्यवस्तापन मा जोकिम निवनिकरनला बंडा विपत प्रतिकारिय लाए बड़ी जोड दिनु हामरो कमजरी हरु देखींच तेसे गरी जोकिम ब्यवस्तापन का लागी शुरत साधन को कमी दुर्गम र कठिन भाउगलिक अवस्ता भाउतिक पुर्वधार को कमी विपत जोकिम निवनिकरन मा प्राप्त प्रचार प्रशार जना चेतना को कमी होनु आधुनिक प्रविदी उपकरन र यंत्र को अभाव योग्य तता तालिम प्राप्त संबंदित भेक्तिको कमी अविवस्तित बस्ती हरु विपत ब्यवस्तापन को चेत्र मा कारेरत सबे निकाय हरु बिच समन्नाय को कमी काम र जिम्यवारी को उचित भाणफार होना नसक्न नियुनतम गरना हाम्रो सामु मुख्य चुनमति रहाईको देखींचा तिर्चर्ठी सरकारी भावन हरुमा पूर्ण छेती र 3,777 सरकारी भावन मा आंग्सिक छेती भावाईको थियो एसे गरी 6,222,777 सर्वसाधरनार का घर पूर्ण रुपमा छेती र 2,25,900 घर मा आंग गते 12 बजेरा 50 मिनेट जादा कोदारी को दक्षिन्ड पूर्वामा अठारा किलोमीटर मा केंद्र बिंदो बनाई 7.3 रेक्टरी स्केल को भुकमप गवाईको थियो महासाखा का अनुसार एस भुकमप को केंद्र बिंदु राजदानी काटफोंडव रसगर माता बिच को चीनियासी मा नजेके रहाईको थियो जुन 18.5 किलोमीटर गहिराई मा गवाईको थियो दुहेजार उननशत्तरी 22 कात्तिक मा खप्तर राष्टे निकुन्ज केंद्र बिंदु बनाएर गवाईको 6 दसमलप्छ मैगनिस्ट्यूट को भुकमप मा परेर 6 जानाले जियान गुमाई 7 जाना घाहिति भाई 22 सालमा गोर्खाको बारपाख केंद्र बिंदु बनाएर गवाईको 7 दसमलप्छ मैगनिस्ट्यूट को भुकमप पचेको नेपाल मैं सबे बंद ठुलो भुकमप थियो सो भुकमप का कारणड घर पतकेता जियान गुमावने सबे डूटी का पुर्भी चोगी गाउपाली का तीन गयर गाउपाली का बासिंधार घाहिति पनी यहाई के थिये गाउपाली का कारणड लाएका अनुसार यो भुकमप पदे एक हजार नोशे भीस घर मा छेती पुराएको थियो ये संद्रचना फुन निर्माड गर्णपरने सुचिमा राखिये का सन तेस्ते 2018 कात्तिक एक गाते राथी दोस बजेर तीन मिनट मा बजांग सदर मुकाम चोयनपूर आसपास केंद्र बिन्दु बनाएरा 4.6 रेक्टरी स्केल को भुकमप गाईको थियो जान धनको छेती बने भाईको थिये न तेस्ते कात्तिक पांज गते 2018 साल मा बिहान 7 बजेर 49 मिनट मा खरी केंद्र बिन्दु बहाएरा 4.6 रेक्टरी स्केल को भुकमप गाईको राष्टि भुकमप मापन तथन संदान केंद्र लिजान केरी दिये को थियो 2018 कात्तिक 17 गती सुक्रबार मदेराती 11-46 बजे जाजर कोट रामी डाडा केंद्र बिन्दु बनाएरा 16.4 रेक्टरी स्केल को भुकमप गाईको थियो भुकमप ले जाजर कोट रुकुम पस्चिम्मा ठूल छेती पुगेगो शा